हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Sports With Ravishh और मैं हूं आपके साथ रवीश। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि Virat Kohli कैसे South Africa सीरीज में लगा सकते हैं इकहत्तरवां शतक और किन से मिला है उन्हें गुरु मंत्र। इसके बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, लेकिन आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन दोस्तों आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि भारतीय टीम इस वक्त South Africa के दौरे पर है, जहां टीम इंडिया को तीन टेस्ट मैचेस की सीरीज खेलनी है और इसका पहला मुकाबला खेला जाएगा सेंचुरियन में 26 दिसंबर से। उससे पहले भारतीय टीम जो है वो प्रैक्टिस में व्यस्त है। दोस्तों, आप ये भी जानते हैं कि ये जो टेस्ट सीरीज है Virat Kohli के करियर की एक बहुत ही बड़ी चैलेंजिंग टेस्ट सीरीज बन गई है, क्योंकि यहां Virat Kohli को न सिर्फ बल्ले से परफॉर्म करना है बल्कि उनको कप्तानी में भी अपना लोहा मनवाना है। और दोस्तों, इसके लिए बहुत जरूरी है कि Virat Kohli जो है उनके बल्ले से रन निकले ताकि वो भारत की जीत में कंट्रीब्यूट कर सके। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि पिछले दो सालों से Virat Kohli के बल्ले से एक भी शतक नहीं निकला है और ऐसे में जो उनके क्रिटिक हैं वो उन्हें काफी ज्यादा क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं, उनकी काफी आलोचना भी की जा रही है और उन पर दबाव बनाने की कोशिश भी की जा रही है। लेकिन दोस्तों, अब Virat Kohli के समर्थन में आ गए हैं Rahul Dravid और Rahul Dravid की पूरी कोशिश है कि Virat Kohli के बल्ले से इस दौरे पर शतक जरूर निकले। इसलिए Rahul Dravid Virat Kohli के लिए खास सेशन आयोजित कर रहे हैं, लगातार उनकी प्रैक्टिस पर ध्यान दे रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि, कि किस तरीके से South Africa दौरे पर वो बल्लेबाजी कर सकते हैं। साथ ही साथ Rahul Dravid उनको यह भी बता रहे हैं कि कैसे वो अपने बैड फेस से बाहर आ सकते हैं, यानी कि दो सालों से जो उनके बल्ले से शतक नहीं निकला है, Rahul Dravid की पूरी कोशिश है कि Virat Kohli यहां पर बड़ी पारी खेले। दोस्तों, Rahul Dravid भी अच्छी तरीके से जानते हैं कि Virat Kohli का हाल फिलहाल का जो वक्त है वो अच्छा नहीं रहा है, यानी कि अगर टेस्ट मैच क्रिकेट की बात की जाए तो उनके बल्ले से बड़ी पारी नहीं आई है। और ये भारत ही नहीं बल्कि जो तमाम वर्ल्ड के जो क्रिकेट फैंस हैं जो कि क्रिकेट को पसंद करते हैं उनको भी थोड़ी सी टेंशन जरूर है कि Virat Kohli बड़ी पारी क्यों नहीं खेल पा रहे। इसलिए भारतीय क्रिकेट टीम के जो कोच है Rahul Dravid, वो Virat Kohli के लिए खास सेशन आयोजित कर रहे हैं और उन्हें इंपॉर्टेंट टिप्स भी दे रहे हैं कि कैसे वो इस फेज से बाहर आ सकते हैं। और Rahul Dravid का जो पूरा समर्थन है दोस्तों वो Virat Kohli को मिल रहा है। जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों कि Rahul Dravid ने भी South Africa की सरजमी पर शतक लगाया है और जो उनका पहला South Africa दौरा था उसी में उन्होंने शतक लगा दिया था। Rahul Dravid ने अपने करियर की 22 पारियां जो कि South Africa की सरजमी पर खेली उसमें 624 रन उन्होंने बनाए। लेकिन Virat Kohli की अगर बात करें तो Virat Kohli ने तो दस ही इनिंग में पांच सौ अट्ठावन रन South Africa की सरजमी पर बनाए हुए हैं, यानी कि उनके पास मौका है कि वो Rahul Dravid के रिकॉर्ड को तोड़ सकते हैं। दोस्तों, हम ये भी जानते हैं कि Rahul Dravid टेक्निकली बहुत साउंड खिलाड़ी रहे हैं और थ्रू आउट अगर उनका टेस्ट करियर देखा जाए तो सिर्फ एक आधा दौरा को छोड़ दिया जाए, अदरवाइज उनकी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस रही है। और यही कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस वो चाहते हैं कि Virat Kohli भी इस दौरे पर दे और Virat Kohli अगर शतक लगाएंगे या उनके बल्ले से बड़ी पारियां निकलेंगी तो डेफिनेटली उससे टीम इंडिया का फायदा होगा। तो दोस्तों, कोच का समर्थन हासिल करना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। आप ये भी जानते हैं कि रवि शास्त्री जो कि इससे पहले भारतीय क्रिकेट टीम के कोच थे, उन्होंने भी भारतीय टीम के लिए काफी कुछ कंट्रीब्यूट किया, लेकिन Rahul Dravid एक महान बल्लेबाज भी रहे हैं और खासकर विदेशी सरजमी पर तो उनका रिकॉर्ड बहुत ही शानदार रहा है। तो ऐसे में Virat Kohli को अगर Rahul Dravid का समर्थन मिलेगा और उनके यूजफुल टिप्स मिलेंगे तो बहुत मुमकिन है कि Virat Kohli के बल्ले से इकहत्तरवां शतक South Africa के दौरे पर ही आ जाएगा। तो दोस्तों आपका क्या कहना है, प्लीज कमेंट सेक्शन पर जाकर कमेंट जरूर करें और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।